कि अजी बच्चे तो प्रडूसर बेहेवियर में आपका एक बिल्कुल आज स्टार्ट हो रहा है यूनिट और इसमें फर्स चेप्टर आपका पंक्शन के उपर है तो आपके मन में सबसे पहला कोशन ही आया हुगा कि इसको हिंदी मम उत्पादन फलन भी कहते हैं हिंदी में क्या कहते हैं उत्पादन फलर्न तो पहला कोशन यह आया आए आपके मन में की तो प्रडक्शन फंक्शन का मीनिंग क्या है तो बच्चे अगर यहीं पर मैं एक education का production कर रहा हूं तो यहां पर भी मैंने resources को लगाया हुआ है मैं खुद as a human resource काम कर रहा हूं यह land as a resource मेरे लिए काम कर रहा है यह सब resources आपसे मिल करके काम कर रही है तब ही जाकर के services का production हो पा रहा है लेकिन इस chapter में बच्चे हम सरफ goods के production की बात करेंगे services के production की बात नहीं करेंगे क्योंकि services की quantity को observe करना बहुत difficult हो जाता है कि कितना production हुआ, कितना change आया क्योंकि services क्या होते हैं, intangible होते हैं services आप देख नहीं सकते, services आप छूँ नहीं सकते for example, आपका mobile phone, यह goods है और जो internet आप इसमें use करते हो, वो services है तो इस chapter में पूरी तरीके से हम जो बात करेंगे वो हम goods के production की बात करेंगे services के production की बात नहीं करेंगे बैसे तो दोनों चीज़ को produce किया जाता है goods कभी भी होता है और services को भी produce किया जाता है लेकिन इस chapter में हम services की बात नहीं करेंगे इसलिए बार-बार इस chapter में आगर आप देखेंगे तो production से पहले एक word आएगा physical production physical का मतलब ही क्या हो गया इसको देख सकते हो, जिसको चू सकते हो clear है बचे तो physical word पहले इसलिए आ रहा है क्योंकि हम यहाँ पर goods के production की बात कर रहे है तो खेर अब बाद में पहुँचेंगे कि बचा क्या होता है production पहले आप factor को समझे factor क्या होता है तो किसी भी goods को जब आप produce करते हैं तो उसमें जिन भी चीज़ों को आप अपने help में लेकर के आते हैं जिन भी चीज़ों को अपने use में लेकरके आते हैं जिसकी helps से आप चीज़ों को produce कर सकते हैं उप अपके लिए क्या होती है sources होती है sources को हम factor भी बोलते हैं दोनों एक ही नाम है Hindi में साधन बोलते है sources को और factor को कारक बोलते है तो आप चाहए sources बोलो चाहे आप factor बोलो, एक ही चीज़े दोनों, दोनों का मतलब है जो भी आपको produce कर रहे ब्लक्षन में, आपको help कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें आपके लिए as a factor या as a resources आप उसको use कर रहे हैं, अब resources भी basically बचे जैसे यहाँ factor है, factor मैं आपको दिखाओ ना, क्या क्या factor है, तो सुगर को produce करना है, अब सुगर को यहाँ पर produce कर रहे हैं, तो यहाँ पर एक तो यह machinery का इस्तेमाल हो रहा है, तो यह मेरे लिए क्या as a factor है, चीक है न, land मेरे लिए factor है, और आप देखेंगे यह raw material है न, सुगर के लिए, गन्ना, सुगर को अगर आप produce कर रहे हो, तो आपक क्या यह factor है, जिसके help आप की अज़कर कपर रहे हैं, तो यह machinery आपके लिए factor है, और आप यह raw material भी क्या आपके लिए? Factor, बिना raw material के आप प्लक्शन करी नहीं सकते न, तो यह factor है, लेकिन दोनों factor में हैं न, differences हैं, दोनों factor जो है, दोनों में differences हैं, कैसे जो यह factor आप देख रहते हैं फिक्स फेक्टर और इसको हम बोलते हैं वेरिबल फेक्टर जो है हिंदी में आपका स्थिरागत और परिवर्दशी लागत आगत मतलब संसाधन और इस्तिर मतलब जुस्तिर है बच्चे देखेगा यह जो फैक्टर है न मशिनरी अगर आपको अपना आउटपुट बढ़ाना है इंक्रीज करना है तो इसको आप रातो रात इसके अंदर चेंजिस नहीं कर सकते हो मशिनरी के अंदर ज्यादा ओडर आ नहीं बढ़ा सकते हो आप अपने मशिन प्लांट मैं मुझे समय लगेगा तो शॉक्टरन में जिस फैक्टर每 चैंजिस लाया जा सकता है शॉटन मतलब छोटा समय कम समय तो शॉर्ट रं में एक फेक्ट्र ऐसा होगा, इसकर lacking कर सकते हो, और शॉर्ट रं。。 एक फेक्तर ऐसा होगा, इसमें आप कोई bhi changes नहीं कर पाओगे तो जिसको आप change कर सकते हो जिसकी quantity आप बड़ा घड़ा सकते हो उस factor को आप variable factor बोलोगे और short run में जिसकी quantity को आप गड़ा बड़ा नहीं सकते हो उस factor को आप fixed factor बोलोगे तो land एक example है, land भी factor है और labor भी factor है लेकिन land एक example है fixed factor की क्यूंकि उसको आप शौट रण के अंदर चेंज नहीं कर सकते हैं, लेकिन लेबर आपका जो एक्जामपल है वो है, वो सुरी वेरिवल पेक्टर का, क्यूंकि अगर आपके पास ज्यादा अगर आपका ओडर आ जाता है, तो आप ज्यादा लेबर अपने जो है, आप इमिज सब्लक्षिन कर रहे हैं उसमें जो चीज़ें आपको help provide कर रही है वो सारे के सारे आपके लिए वो सारे सारे जो resource है वो आपके लिए अधर फैक्टर यूज होते हैं फैक्टर कितने टाइपस के होगे दो टाइपस के आपके पास में variable पफेक्टर aland fix factor fix factor वो फैक्टर हो गए जिसको आप जो है也 इसको आप श्रॉट रंवे चेंजनेज नहीं कर सकते हैं है यह को आप्टेल मशीन्डी बलांटर मशीनरी एक तो दो प्रहे हैं दो प्लांटर मशीनरी आपका जो तो आपको फेक्टर संज में आ अब देखिए यह क्या है यह आपके पास में कि यह आपका रिसोर्स है जो रो मेट्रियल है और यह आपका आउट्पूट है जो सुगर है इसके बीच में एक टेकनिकल स्टैबलिस हुआ है ऐसे हीएं कि गन्ना पड़ाफडा आप चीनी बन गया है घंभनेख्ञां बैठे रहे हैं लेकि नहीं है उसमें कोई कोई टेकनिकल रिलेशन आप स्टैबलिस करोगे किसी प्रोसेस से निकालो्ंगे तब जाकर्कि वो सुगर जो है वो गन्ना जो है वो चीनी मदल पाएगा तो आप इस पात को समझेगा कि आपके पास में रिसोर्सिस में और आपके आउटपुट में एक टेक्निकल रिलेशन होता है एक संबंद पाए जाता है कि रिसोर्सिस में जब तक आप कोई भी प्रोसेस नहीं लगाते हो तब तक वो रिसोर्सिस आपका आउटपुट के अंदर कंवर्ट नहीं होगा तो इसको कहते एक टेक्निकल रिलेशन का होना किसके बीच में रिसोर्सिस के बीच में और आउटपुट के बीच में तो यह टेक्निकल रिलेशन होता है इसी को इस रिलेशन को उस रिलेशन को हम क्या बोल करते हैं के से और आपके पास में अगर मैं फॉंक्शन की बात करूं तो यहां पर दो चीजे यूज होंगी दो फैक्टर यूज होंगी कौन-कौन सा एक आपका क्यापिटल और एक आपका लेबर क्लिर जिसमें की कैपिटल क्या आपके लिए अगर आपके लिए अगर आप फंक्शन देखते हैं तो उस प्रडुक्शन फंक्शन में आपको एल और के सब्द का आपका इस्तेमाल होगा यह लेटर्स आपको यूज होंगी तो वहाँ पर एल मिंस लेबर और के मिंस कैपिडल और कि शॉर्ट रन में किसी भी कमडिटी का प्लिक्शन कर रहे हैं तो सरफ औस सरफ वेरिबल फेक्टर से प्लिक्शन नहीं हो सकता है अबेख इस सिरह वं सिरह सिर्फ आपका अजाओ प्लिक्शन करने में हमें दोनों ही factor को use में लाना पड़ता है अगर हम खेती वी कर रहे हैं तो वहाँ पद जो है दोनों ही factor यूज़ हूमें आ रहा है अब लोग कैसे सर तो जो land है वो क्या है fixed factor और जो उस पर किसान है वो क्या है तो किसी भी committee का blockchain करते हैं हम short run में तो हमें दोनों यहां पर फिक्स टेक्टर के लिए लेबर रखा गया है और आपको जो फंक्शन फंक्शन उसमें के और अल वर्ड आपको देखने को मिलेगा अब सवाल है सर्ष शॉट रन क्या होता है शॉट रन का मतलब मतलब है चोटा समय जा फिर एक ऐसा टाम पीरिड जिसके अंदर कि शॉट रन किसे कहते हैं एक कम समय मतलब डैफिरिशें आप एब लिए सकते हो कि एक ऐसा टाम पीरिड जिसके अंदर आप एक ही फेक्टर में चेंज ला सकते हैं प्लक्शन को बढ़ाने के लिए आप दूसरे फेक्टर में चेंज तो वो पीरिड मतलब शॉट पिरिड और long run किसे कहते हैं long run long period किसे कहते हैं जिसमें आप जो है दोनों ही factor में changes और आने वाले पांस साल के बाद मेरे जो है land भी बढ़ा हो सकता है space बढ़ा सकता हूं मैं clear हैं तो आए कुछ सब्द है पहले सको समझ जाए आगे फिर अभी तो सब्सक्राइब आपको क्या कर रहे हैं यह आपका producer behavior है और अभी तो आप consumer behavior के उपर थे तो consumer behavior में आप लोगो सोचना था answer करने के लिए वह आपके लिए आसान था क्यूंकि आप पूरे दिन में कई बर बनते हैं लेकिन आप आपका जो unit है वो है producer behavior अब आप लोग यह मान के चलिए कि आप सब क्या है producer है कुछ आप चीजों को produce कर रहे हैं तो उस point of view से आपने सोचना है तब ही आप correct answer दे पाऊगे और सारे terms आपके लिए नए मिलेंगे इसलिए मैं terms को बार-बार अभी स्टार्टि में से विया सकता है function function में से एक कोस्ट में से तो definitely आता ही आता है नुमेरिकल द्यान अखिएगा चलि कुछ basic बाते हो चुकी है हां जी what is the meaning of election function क्या meaning of election function का तो मैंने क्या बतायता आपको जो technical relation होता किसे किस के बीच में output में और आपका जो है resources के बीच में तो यहां पर आपसे क्या कर रहा है in an economics such a relationship is a non there is the exist the sum relationship between the inputs and output inputs मतलब क्या resources को हम क्या बोलते भया resources को inputs बोल दीजिए resources बोल दीजिए factor बोल दीजिए तीनों एक ही सब्द है सिनोने में तीनों समझें तो जो inputs और output के बीच में जो relation होता है form in a economics such a relationship is non as a function function क्लेरे बच्चे प्लक्षण function is and the expression of the technological relation between the physical inputs and the output of the good जो technical relation होता है उस technical relation को हम क्या बोलते हैं हम बोलते है production function बतायता भी technical relation क्या होता है एक सुगर केन को मशीन में डाल कर रहे हैं हम क्या कर रहे हैं उसको एक सुगर केन को सुगर कर रहे हैं तो जो technical relation इस पे हम apply कर रहे हैं उसी को हम बोलते है production function define the term of the short run short run किसे कहते है मैं लग छोटा समय तो क्या कहता है short run refer to other period in which the output can be changed by the changing only variable factor short run वो होता है जिसमें कि आप अपने output में changes अगर लाना चाह रहे हैं तो सिर्फ औस सिरफ variable factor में ही change ला सकते हैं दूसरा factor आप change करी नहीं पा रहे हैं इसका मतलब क्या है कि वो पीरेड आपके लिए क्या है short run है और long run क्या कहते हैं बड़ा लंबा समय लॉंग रेफर्ट टू आप पीरेड इन विस दा output can be changed अपने production को आप चेंज कर सकते हैं by changing all factor production मैं अपने output को change कर सकता हूं बढ़ा भी बढ़ा रहा हूं और किसकी वज़े से किसी भी फ्रेक्टर की वएसे तो कहीं नहीं कहीं कि लंबे समय की बात हो रही है न क्यों कि लंबे समय में किसी भी फ्रेक्टर को यूज में लागर करती है वह लॉंगर में पॉसिबल है कि आप किसी भी फ्रेक्टर में changes ला सकते हैं बागी शॉटर में तो सरफ आप वेरिबल फ्रेक्टर में changes ला सकते हैं clear है कि differentiate between the short and long run meaning हो गया आपके पास क्लासिफिकेशन फेक्टर साथ क्लासिफाइब अधर वेरिबल एंद फिक्स फेक्टर इन शॉट रन शॉट रन के अंदर तो भईया एक कुछ हो गया वेरिबल हो गया कुछ हो गया फिक्स लॉंग रन के अंदर सारे वेरिबल होते हैं पड़िया आप जो है इस दोनों को अपको पढ़ना पड़ेगा शॉट रन में और लॉंग रन में price determination in the short run the demand is the more active in the price determination in the long run the both demand and supply pay equal role short run में हो सकता है कि demand जादा हो गया but long run में क्या होता है दिमांड जादा तो supply automatic adjust हो जाता है market and supply के force market supply force के आगे आगे आपको बताऊंगा नहीं ठीक है अब variable factor किसे कहते है variable factor refer to those factor which can be changed in the short run variable factor किसे कहते है कि ऐसा factor जिसको हम short run में change कर सकते हैं और fixed factor fixed factors refer to those factors which cannot be change in the short run short run कि इसको long run में change कर सकते हैं बद शोटन में change उसे हम क्या बोलते fix factor अब आपको टीपी क्या होता है आपका अपका पी क्या होता है average product MP क्या होता है कि आई एक question करते हैं यह पर मौस्ट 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 इंपोर्टन कोशन है आपको एपी टीपी MP सारे पी समझ में आ जाएंगे आपको और पेपर में इस सवाल आएगा या आएगा इसके बिना आस तक न कभी कोई हाँ जी सर एक किसान है खेती कर रहा है दान सो शमझेगा इसको शमझ में बहुत को समझ में आ जाएगा low variable proportion समझ में आ जाएगा AP and MP समझ में आ जाएगा TP समझ में आ जाएगा relationship between AP and MP समझ में आ जाएगा आपको numerical समझ में आ जाएगे ये एक example सब कुछ आपको करवा देगा इस example में 30 मिन भी चले जाएगे तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन आपको पूरा chapter खतम हो जाएगा मान के चलिए क्या example समझते हैं चलिए मान के चलिए बच्चे आप किसान हैं और आप वीड का प्लक्शन कर रहे हैं आप वीड का प्लक्शन कर रहे हैं तो आपको factor की requirement होगी तो किस तरगी का factor चीए आपको variable या फिर आपको fix तो आईए चीजों को हम produce करेंगे produce करने से पहले प्लक्शन करने से पहले एक काम कर लेते हैं बच्चे हम अपने लिए factor को यूज लियाते हैं ठीक है ना एक fix factor ले लेता हूँ ठीक है और एक variable factor ले लेते हैं एक fix factor ले लेते हैं और एक variable factor ले ले लेते हैं clear है बच्चे fix factor देखेंगे बच्चे यहां पर लाय था कि कुछ someone fix factor देखेंगे बच्चे हमारे पास में एक है एक hectare land मान लीजी एक हेक्टर land का मतलब क्या हो गया 100 मिटर लंबा 100 मिटर चोडा कि इतने जमीन है सो मिटर एक मिटर तो पताई है ना आपको ऐसे सो मिटर लंबा और सो मिटर चोड़ा इसको हम क्या बोलते हैं हेक्टर एक हेक्टर तो माले जी मेरे पर एक हेक्टर लैंड है तो यह में लिए फिक्स फेक्टर है लैंड तो फिक्स फेक्टर में मैं क्या ले लेबर ठीक है बच्चे तो मेरे पास में और यहां पर मैं ले रहा हूं अपना टोटल प्रोडक्शन क्लिर है बच्चे या टोटल प्रोडक्शन बाद में लेंगे पहले लेते हैं इसको बसे हम शौट पे न एम पीपी भी बोलते हैं और एम पीपी मतलब मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्शन फिजिकल मतलब इसको देख सकते हैं चूँ सकते हैं और आप एम पीपी भी बोल देते हैं मार्जर प्रोडक्शन तो एक ही चीज़ आए क्लिर है तो भाई साब आप जो है लेंड का यूस कर रहें और एक एक लेंड आपने यूज किया और उस पे एक लेबर का इस्तेमाल किया तो कुछ तो प्लक्शन होगा होगा नहीं होगा कुछ प्लक्शन तो मान लेजिए आपका प्लक्शन जो है फोर केजी बीटर प्लक्शन हुआ नहीं सुझे माया देखिए यह खेट है भाई साब आपका ठीक है और आपने यहापर क्या करा है एक लेबर लगाया तो अब आपने फिक्स टेक्टर पर वैरिबल फैक्टर भी लगा दिया आप चीजों का प्लक्शन होगा एक किसान लगाया तो आप में मान लेजिए कि इसने जो कर पाया ये ये जो है कितना कर पाया फोर केजी कितना कर पाया बच्चे ये ये फोर केजी का प्लक्शन कर पाया तो एक लेबर या एक वैरिबल फैक्टर के आने के वैसे जो भी आपका प्लक्शन होता है किसकी वैसे वैरिबल फैक्टर के एक आने से उस वैरिबल फैक्टर ने जितना भी आपको पड्यूस करके दिया आप वैरिबल फैक्टर बोल दीजिए तो लेबर बोल दीजिए बात पोई किए लेबर को वैरिबल फैक्टर बोलते है तो एक वैरिबल फैक्टर के आने से जितना भी आपका गूर्स जो है जो भी आउट्पूट आपका हुआ उस एक एडिशनल वेरिबल फेक्टर की वेश से उस आउट्पूट को मार्जिनल प्रोड़क्ट कहते हैं समझे एक लेबर आये कितना प्रोड़क्शन हुआ चार तो इसलिकों हमने क्या वहला मार्जिनल प्रोड़क्शन अब अगला फिर से क्या कर रहे हैं लेंड तो मेरे लिए इसमें चेंज आएगा लेंड के अंदर बताओ जरा यह तो फिक्स फेक्टर है जो पहले दाबी भी ह लेकिन लेबर मेंला सकता हो जैकर मैं भाद quiet अब मैं में बड़ा दिया दो लेंफे लगा अब बताये मुझे कि अब एक लेबर और आ गया तो अब एक लेबर के और आने से जो मेरा जो सेकिन लेबर जो पडियूस करके देगा फस्ट लेबर ने कितना पडियूस करके दिया था आपको मालूम है चार बर जो सेकिन लेबर मुझे पडियूस करके देगा वो फस्ट लेबर जितना करके देगा या फस्ट लेबर से कम प्लक्षिन करके देगा या फस्ट लेबर स साथ आपके कहना चाहरें कि जो सकेंड लेबर है वो फस्ट लेबर रिकमपेटेवली ज्यादा ब्लक्षिन करके देगा यह कहना है आपका कितने बचे कहते हैं कम देगा कितने बचे कह रहे हैं बराबर देगा कितने बचे कह रहे हैं ज्यादा देगा और कितने बचे कह रहे ह है और फॵुक सिंट लेवर ऊए गानों वह सब्सक्राइबर करके करके देगा जी द बॉक मिलेग ऑब है वह सब्सक्राइब के लिन ज्जादा प्लख्शन करके देगा ं डियर है सब्सक्राइब अन्याख सफ़ाहे मनमें क्यों करके देगा भाई तो देखिएगा क्या होता है जब एक अकेला लेबर काम कर रहा होता है तो सारे काम उसी को करने पड़ेंगे आप अपने घर में देखिएगा मेरे पहले बात समझेए आपको अकेले की रिस्मोंसिलिटी दीए कि पूरे घर के साथ सफाई करके और आपको खाना मनाना है एक एक सामपल लेते हैं देखिए विशान सब्सक्राइब करते हुए समझ लेते हैं चीजों को फिर इसकी टर्म्स आम बात करेंगी क्या कहना चाहरह है फिर पहले आप चीजों कर लिजीए कि आपको घर का काम करना है आपको पुरा सावसाय संद्स कुछ कपड़े उपड़े दहने हैं सारे काम करने आपने पानी वानी सब इल कि आप अपने सुबह साथ होज आट अब जा इसे से लग जाएं पर आपको एक वज जाएं हो सकत आ वह सारे काम करने ना, खाना भी आपने बनाना है, बतन भी आपको दोने है, कपड़ भी दोने है, गर की साफ सफाई भी करने है आपको, सारा एक काम करना है आपको, तो होता है आपको पांच घंटे लगे, उस काम को करने में, चुकि सारा काम करने वाले आप अकेले ही थे, सा और यह इसमें कुछ समय बरवाद हो गया आपको पांच घंटे क्यों लगे मैं बता रहा हूं आपको कम भी लगता तर्फ टता करने आल अप पके लिए से पिर नल बंद करने जा रहे हो फिर आ रहे हो फिर काम कर रहे हो तो कुछ समय की बरवादी नहीं होगी आपके साथ में अब एक काम से हटके दर दूसरे काम में लगोगे तो सिफ्ट होने में कुछ टाइम आपका वेश्ट हो जाएगा जा फिर दुबारा आप उस काम पर वापस कुछ करने के लिए आपका समय तो इतना उपर नीचे आगल एक अगाउर फ्र एक बरवादी सत्तों आपके कम है तो इसका मतलब यह नहीं किdoor आप दावगों जाते कि फ्रय गंटे काम काम हो जाएगा क्विकई दौव लोगframe नहीं करने माले आपके साथ में यह तो प्सकूद हो जाए उन्य घंठ IG तो पर आपकी ताइम की सेविंग हो जाएगी जिसकी वजह से अब आपका टाइम बच जाएगा तो उस वेज़े जितना टाइम पहले काम में लग रहा था उससे कम टाइम लगेगा आप उतना ही लगाते हैं तो पहले से ज़्यादा प्लक्षन आपको होगा बात समझ रहे हैं अब इसी तरीके से क्या हुआ जब एक किसान काम कर रहा था सारे काम इसी को करने थे तो यह चार केजी का प्लक्षन कर पा रहा था जब एक और किसान आ गया तो अब क्या होगा एक और किसान आने के बज़े से अब दो किसान होगे तो कहीं न कहीं ये work changing कर लेगे काम को आपस में बाठ लेंगे और काम को बाठ के करने से क्या होता है आपकी उस काम में आपकी निपूर्पा आपकी छंता आपकी efficiency improve होती है कि कि नहीं होटी delicious काम को बांटे कर कर पाएगा इसलिए production पहले से अब जितना भी growth होगा भले दोनों ने मिलके काम करा है लेकिन इसमें जो ए credit second को चला जाएगा तो आया तभी possible होगा लगाओगे तो फ्रस्ट जितना होगा या फस से कम या फस से जादा क्यों वर्क डिविजन हो गया और इस टार्टिंग में आपका फिक्स ट्र अंडर उटिलाइजिशन हो रहा था मदलब की पूरा इस्तेमाल नहीं हो रहा था और जैसे वर्क डिविजन हुआ तो दोनों की ह आप ज्यादा एरिये को अभर कर पाएंगे तो पर्लक्षन भी पहले से ज्यादा हो पाएगा अब बात करेंगे यह तो चेंज नहीं होणा एक और लगाया अब इससे प्लक्षन क्या होगा और व्र्क डिविजन है व्र आप और अच्छी ते कर पाँगे का म को और बाट प आपके पास में और वर्क डिवीजन हो गया तो आपके पास में फिर से क्या हुआ तो आप फोर्थ लेबर आपका पहले से और ज़्यादा प्लक्षिंग करके दे पाएगा हुआ पहले ने तो चार दूसरे ने छे तीसरे ने आठ और चुत्ता लेबर के ज्यादा देगा वह एक टाइम ऐसा आएगा कि आपके पास में जो फिक्स टैर वो जो एविलिबिल्टी यह वो कम हो जाएगा अब एक कमरे में सो लोगो गुसा दें वहले सफाई करो वह जाएगे सफाई तो को निकालो तो क्या मिलेगा अब यह एक लिबिटेशन होता है नहीं कि फिक्स ट्रेटर इतना है तो उस पर इतना ही वेरिबल फेक्टर लासे एक कंप्टर पर आपको क्या लगता है दस लोगों बिठा देने से काम टैन टैम जाद हो जाएगा यह एक कंप्टर पर एक ही बंदी की जिगह है ना थीन लोग बिठाओ के तो काम और खराब हो आपस में लटने बनने लए जाएंगे यह दुसरे के कप्ड़ बड़े फाड़ देंगे भी कर दो कि एक लिमिटेशन है ना तो अब भी स्टार्टिंग में तो चलो आपका फि ज्यादा था पर एक टाइम ऐसा आएगा कि फिक्स फेक्टर जो अब इसकी कम हो जाएगी अब इस पर इसनी अपोचिटी नहीं रहेगी चोथे के पास उतनी लैंड नहीं है बड़ आएगा तो काम तो करेगा ही तो इसने काम करा प्रट्शन जरूर करा पर पहले से क्या कर अब यह कम क्योंकि इसके पास एक ट्रट्टर जो है वह वह एविलेबल अब कम होने लग गया तो अब यह आपके पास में अब यह ऐसा नहीं हमेसा बढ़ता चला जाएगा वे फिक्स फेक्टर तो फिक्स एन एक टाइम पर उसकी शोटेग होगी तो आब आपका प्लक्श लगाओगे तो उसके पास में और कुछ काम करने के गुंजाइस नहीं बची और लिदी काम माट चुके ना वह डिविजन होतो गया फिक्स फेक्टर उटिलाइज होतो गया बड़किक कर पाएगा पूर केजिंग और उसके बाद एक हो लगा दिया आपने टू केजी एक ट लगाया और उससे लगाने कोई फाइदा नहीं हुआ उसके कुछ काम करके दे नहीं पाया इसका मतलब होता है कि अपने अपने फिक्स फेक्टर को फुल यूटिलाइज कर लिया है इसके आने से कोई काम आपके वासमा है नहीं जवाब उसको काम दोगे तो वह कुछ काम न अबर मैनेजमेंट का इश्यू आ जाएगा अकेला है एक तो पहले इस फालतू पड़ा हुआ इसको एक और लेबर डाल दिया फालतू में अपने काम तो कुस पर करने के लिए कुछ है नहीं क्या करेगा बताओ बैठेगा तो नहीं कि टाइम फास्ट करने के लिए गोमेगा आपके पास किसे लड़ लेगा किसी से को बाते में लगा लेगा मेरा कहने के मतलब है जब फिक्स फेक्टर पर और वेरिबल फेक्टर को आप यूज करते हैं तो कही न कहीं वहां पर आपका जो आउटपुट आपका बढ़ने के कि लेगे बच्चे समझें कि लेबर मैनेजमेंट एशू आजएंगे लेबर को मैनेज करना बहुत दिफिकल्ट हो जाएगा एक छोटे से स्पेस में यहां पर दो टीचर पढ़ाने लग जाएं हैं कि एक कॉम्बिनेशन तो ही बनता है कि बया एक एक कॉम्बिनेशन है कि शुक् anymore एकंड़ा सकता है कि इत्यास बढ़ाया रहे हैंर तो कुछ समझ में आपको आएगा यह था समंझ में आ घाएगा यह अ अशे आप एक जो क्हिस्ट गर्नेशन का फास्तर वह और हो कहले हो मेटीन चैप देखने को मिलें आपको कुल मिलागर है कितने स्टेखने को मिले आपको तीन स्टेप पहले स्टेप में तो क्या होता है गया हर लेबर पहले से ज्यादा प्लॉशिंग करके दे रहा था आपको है ना पहले स्टेप में देख रहे हूं हर नेक्स्ट पहले से ज्यादा प्लॉशिंग करके दे रहा है स् ना क्लियर है क्या वो लेंगे सको इंक्रीजिंग रिटर्न कि अगरें बच्छे और यह सेकिंड स्टैप देखोगे ना आपको बताई पहले रिटर्न मिल रहा है या नहीं मिल रहा है बाई आपके जेम में आट रुपर चाहर बढ़ा लूँ तो जेम में आये तो पैसे कुछ मिला नहीं आपको मिला रिटर्न तो है लेकिन इसे क्या बोलो गया है यह समझ में आप पहले आपको आ गया है यह जो हुआ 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 है अजी बच्चे देशिए ज़रा यह क्या हो गया आपका रिटर्न तो है बट कौन सा है Tech raising return है क्लेरा है और यह रिटर्न आपका कख़ोंसा रिटर्न है नेगिटिव रिटर्न है तो बच्चे रिटर्न कितने होते हैं आपके बोलक्चन में तीन तर गाइधिन मिलते हैं आपको अपकाев स्टेज का मैं क्या Łब हमak curated, स्टेज बन insane stage 1 यह कुन सा हो गया stage 2 और यह हो गया मेरा stage 3 यह बासरें आपको आई है तो कितने stages होते हैं collection के आपके पहले stages पर return कैसे मिलते हैं क्यों मिलते हैं क्योंकि हमारे pass में उस समय fixed factor under utilize हो रहा होता है और उस समय जब हम labor को लगाते तो work इसका मतलब हो गया कि फिक्स फेक्टर अब हमारे पास उतना अब लेबल नहीं है तो लेकिन मिल रहा है और थर्ड स्टेज पे जुरू से ज्यादा लेबर हो जाने के विए से लेबर मैंजमेंट इसूस आ जाते हैं इसके से प्रलक्शन मेरा बढ़ने ही जिगा उल्टा घड जाएगा अब भी बात करते हैं टोटल प्रड़क्शन की हां जी इसको हम क्या बोलेंगे टीपी और इसको हम टीपी भी बोलेंगे सिंपल सस्का मतलब है तो जितने लेबर है अट पर धितना कर कर दिया है जिए अगन एक तो सिंग्स लेबर का जो आउट पुक्ट है उसका माना प्रोडॉट कहते हैं विलिकिन ड करता है विलिकिन पालेकिन यह भी पिर प्रटा कौने Netz चेड़ और 47-था चार ने चोबिस और पांच में ने चार दिया तो पांच उने 28, छड़े ने दो दिया, तो 6 उने और साथ में ने 0 दिया, तो 7 होगा क्लेर है बच्चे? आप प्रोड़क्ट आपका, यहाँ पर भी मैक्सिमम है? यहाँ भी मैक्सिमम है, तो किसे मैक्सिम इसको नहीं मोलोगे, क्योंकि यहाँ तक तो बढ़ता हो आ रहा तो आपको लगरा आग़ी बढ़ेगा, पर यहाँ रियलाइज हुआ आपको कि भी मैक्सिमम होगा है, अब जितना ही प्रोड़क्ट आपको अब इसके अंदर ग्रोथ है, नहीं होगे, क्योंकि आप जो प्रो समझे, क्लियर हैं, यह बात समझे आपको आई, क्लियर हैं, तो यहाँ पर आपके पास में बेसिकली, यह देखो बढ़ रहा है, बढ़ा, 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 यह तो उपर से बढ़ी रहा है, तेकि यहाँ पर क्या हो रहा है, बढ़ा, घटा, और नेग में 10, 12, 14, 16, 18, 20, बढ़ रहें, 10, 12, 15, 19, 24, 30, बढ़ रहें, इस, 10, 30, 45, 50, 60, चीक है न, 61, तीनों स्टेज में क्या हो रहा है, तीनों स्टेज में आपको, तीनों ही जो है, एक्जामपल जो लिये, मैंने, तीनों ही एक्जामपल में क्या देख रहे हो? लेकिन दिफरेंसिस है इसमें, क्या जरद देखो? कितना बड़ा कितना कितना इसको बोलो गया आप इंक्रीजिंग कि एट कॉंस्टेंट रेट कि इंक्रीजिंग एट कॉंसेंट रेट क्लियर है सब्सक्राइब बच्चे ऐसा क्यों हाई हर बार सेम रेट से बढ़ रहा है ना आपका इसे आप क्या बोलेंगे और यहां पर पांच छे इसका आप क्या बोलेंगे पांच जी सामें देखिए इससे क्या बोलते हाँ इंक्रीजिंग एट कॉंसेंट रेट और इसको हम बोलेंगे इंक्रीजिंग एट कॉंसेंट रेट आपक शेक्ति पांच रेट हो लेट हैं diversity अपका ट्पांच आपके एट रेट हैंग अध्याड आपक्यों पिएश्य increasing at increasing rate increasing rate यह ने और यह भी increase हो रहा है आपका कितना वह 20 कितना वह 15 कितना वह 10 कितना वह 5 कितना वह 1 यह भी increase ही थो है is को बोलते हैं इंक्रीजिंग एट डिख्रीजिंग रेट भाइब बात सवाच में आई आपको आपको तो अच्छी बढ़ते वने जरा रहे थे अब रेट भी देख लिए अगर उसका हां जी जो टीबी बड़ा कितना बड़ा कितना बड़ा तो यह इंक्रीज वाइट इंक्रीजिंग रेट क्लियर है ना इसको आप क्या बोल दोगे इंक्रीज एट इंक्रीजिंग आप बोलोगे यहांपर आप देखेंगे बढ़ रहा है ना छै चार दो बढ़ रहा है बढ़ किस रेट से छै बड़ा फिर चार बड़ा फिर दो बड़ा यहांपर भी आपको बोलोगे आप इंक्रेजिंग एट इंक्रेजिंग रेट क्लेर ने मच्चे और यहाँ पर आपके पास पर यह बढ़ा नहीं घटा तो यहाँ पर क्या आपका फॉल हुआ क्लेर है तो आप देखिएगा जब आपका MP बढ़ रहा है खेर आपके टीपी का जो रेटर डिसाइड कौन करेगा MP तो करेगा पर टीपी किसके विसे बढ़ा टीपी में बढ़ने वाले चीज क्या है तो जो टीपी का रेटर वो क्या है MP बाद समझें तो फर्स स्टेज पर जब तक आपका MP इंक्रीज हो रहा है मट है जो टीबी के नदर जो ग्रोथ होगा पहले से जादा ही होगा जब तक आपका MP इंग्रीर जोगा तो टीपीप आपका increasing rate से increase होगा क्या का समझवाएं आपको फिर टीपी जो बढ़ रहा है किस की बजे से कौन एट टीपी को बढ़ाने माला एंपी और एंपी हर बlorat पहले से ज्यादा आ रहा है तो टीप के दो ग्रहोत होगि पहले से सही ज्यादा होगी तो जोही कहि bogirl हम है गर आपके एंपी इंक्रीज हो रही है तो ठीपी आपका जो है आपको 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 देथो नहीं इन पतले मिलाइनक मिला आपको कम मिला ये बात भी सहीर है लेकिन आपको मिले जुरूर है तो आपको पस्पयाजब अफ़ीघ अपक डिक्रीज हो रहा वह già तो TP भी increase तो होगा बट decreasing rate से increase होगा ठीक है और जब आपका MP 0 होगा तो TP maximum होगा और जब आपका MP negative होगा तो TP fall होगा बाद समझे clear है तो जब आपका MP increase होता तो TP increasing rate से increase होता है और जब आपका MP decrease होता है बट positive है तो TP प्रेशिंग रेट से इंक्रीज होता है और जब आपका MP 0 है MP जब 0 है TP maximum है जब MP 0 है TP और जब MP आपका negative है अब फिर से जहां से समझेगा जब आपका MP इंक्रीज हो रहा है तो TP क्या हो रहा है इंक्रीजिंग रेट से और जब आपका MP डिक्रीज हो रहा है बट पॉजिटिव है तो TP डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है और जब आपका MP 0 है और जब आपका भी बोला है ना, यह आपका MP और TP का relation है, एक question आगे आएगा, मिसी को repeat करेंगे, clear है, और आप एक बात समझेए, भया, fix factor कितना है आपका, एक labor कितना लगा है, एक ratio हो गया ना, अब एक के साथ में कितना दो, तो यह क्या हो गया, proportion हो गया, बच्छे, proportion क्या होता है, ratio क्या होत इसको समझेगा, देखेगा, बताए यह ratio है ना, यह ratio fix है यह change हो रहा है, ratio fix है क्या, ratio fix है क्या, ratio fix है क्या, तो ratio change हो रहा है न, तो इसको क्या बोलेंगे, variable proportion, variable मतलब कि changes आ रहे हैं, किस में, proportion में, तो जब भी आप fix factor के साथ में, variable factor को change करते रहोगे, तो आपका fraction कैसे behave इसको बोलते हैं, आप बोलोगे कि पहले तो मेरा TPP increasing rate से increase होगा, सवाल क्या है, जब भी fix factor में आप variable factor लगाते चले जाओगे, मतलब fix factor और variable factor का proportion change होता चला जाएगा, तब तक आपका production कैसे change होगा, तो आप बोलोगे, पहले stage 1 में, MP मेरा increase होगा, क्योंकि मेरा उस समय, fixed factor underutilization हो रहा था, मेरे पास में work division हुआ, इसकी वएसे मेरा MP हर बार increase होगा, और TPP इसका मतलब हुआ increasing rate से increase होगा, second stage पर जब fix factor वो available कम रह गया, तो मेरा MP तो increase, मेरा MP तो आएगा, पट वो decrease होगा, पहले से कम आएगा, और मेरा TPP increase होगा, बट decreasing rate से increase होगा, ये low है न, और आपका MP जब 0 को तो TPP maximum हो जाएगा, जब MP आपका negative हो तो TPP fall हो जाएगा, तो जब भी आप fix factor के साथ में variable factor को लगाते हो, तो इस तरीके से आपका production में changes आते हैं, ये नियम है production का, ये low है, तो low of variable proportion, fix factor के साथ में variable factor को change करने का क्या नियम है, ये नियम है, MPP जब आपका increase होता है, तो TPP increasing rate से increase होता है, MPP जब आपका degrees होता है, MPP जब आपका degrees होता है, तो TPP decreasing rate से increase होता है, MPP 0, TPP maximum, जब MPP negative है, तो TPP आपका fall, clear है बच्चे, लो भी आदोगे आपको low variable proportion, clear है नो, सवाल करता हूँ, explain the low variable proportion, यही जो table बनाया है नो, बड़ा simple यह चार से सुरू कर देना, चार, छे, आठ, बबले बढ़ाया, फिर घड़ाया, छे, चार, दो, जीरो, फिर वहाँ से आप TPP नहीं काल दोगे, फिर factor तो एक एक कर दोगे, variable factor एक दो तीन चार गिंती बना होगे, explain the terms of returns to a factor, explain the terms of law of returns to a factor, भाया, दीखिए, एक factor लगाया, और उसके लिए में return मिल रहा, तो तीनो सवाल का मतलब एक ही है, clear है, क्या कहता है, it shows that the nature of rate of change in output due to change in the variable factor, in a short run, बता रहा है कि भाया, output के changes किस परकार से होते हैं, short run में, when one input is a variable and all other inputs are fixed, जब एक inputs क्या रखा है मैंने, variable और एक क्या रखा, fixed रखा, like land and labor, this law shows the nature of the rate of change in the output, due to change in the only one variable factor of proportion, जब हम एक ही factor में change ला रहे हैं, दूसरे में changes नहीं ला रहे हैं, तो मेरे total output में कैसा change जाएगा, low variable proportion states that as we increase quantity of only one inputs, keeping other inputs fixed, मत्रा समझे एक सब्सक्राइब क्या है, नहीं सब्सक्राइब है, नहीं सब्सक्राइब है, हिंदी में ले लो फिर, मात्रवासा में पकड़ लोगा जल्दी से, जब दस्तिक इंग्लिस लेके गुम रहे हो, लो फिर, पहले स्कूल वाले इंग्लिस में देके राज़ी नहीं थे, फिर, कॉलिज वाले अब हिंदी में देके राज़ी नहीं है, अब जो सवाल भी टीचर पूछे तो में को आंसर तो पता है, लेकिन मुसका जवाब नहीं दे पाँगा, अब लेंग्वेज का इतना ही इंपोर्टेंस रहता है कि आप कम्मुनिकेट कर पाएं, बस, लेंग्वेज की वज़े से बहुत सारे बच्चे पाटिसिपेट नहीं कर पाते हैं, अच्छा टैलेंट होने के बाद भी, इंग्लिष मीडियम होने के बीछे जो डॉक्टर बन सकता है, अच्छा उखस्टा मन सकता था, उसका लेंग्वेज नहीं रहा पहले से तो नहीं मन पाते है, तो लेंगवेज बड़ा ईश्यू क्रेट करता है, पड़ कोई बात नहीं, आप तो दिदिरे लेंग्वेज बड़े एजी लंग में कहने कोशिश कर रहा हूँ लो वेरिबल प्रपोर्शन आप बोलो के सार LVP क्या है अरे लो ओफ वेरिबल प्रपोर्शन है इस्टेट देट अज भी इंक्रीज क्वांटिटी आफ अफ अल्ली वन इंपूर्ट से क्या मतलब है अज़े वन इंपूर्ट मतलब अगर आप एक वरिबल फेक्टर में चेंज कर रहे है कीपिंग अधर इंपूर्ट सिक्स्ट क्या मतलब है लेबर में चेंज कर रहे हो और लैंड को फिक्स रख रहे है वह वही बात कह रहे है न टोटल प्रोडक्ट टीकी इनिशीली इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग रेट यह बात रिपीट करेगा तो वही चीज यह रिपीट करेंगी आप वह बात लिख सकते हैं अब बात पच्चे बढ़ाने में लग गया मैं डागराम तो बनाएं नहीं था स्का क्लियर है अब डाइगराम इसका कैसे बनेगा सवाल इसका टाइम ज्यादा नहीं हो गया है मैं थियोरी गल्द पढ़ाएं लगे हैं वो बताना था देख लो पहले बस दो मिंट लगेंगे कहां है ये कुशन अरे जल्द हो जागा सामें देखो पहले हां जी पच्चे प्लीस सामें देखेगा मैं टोडल कि बात कर रहा हूं और नीचे आउट्र 10 डाइ mixture वर्याख थे त्सक्रेशन हो रहा है तो क्या यह बढ़ रहा है तो और अगर यह बढ़ रहा है तो क्या डियाग्राम हमारा यहाला बनेगा ऐसे अब लोग रहा है अब बढ़ में ऐसे भी हो सकता था ऐसा इसलिए बन रहा है बच्चे आप खुद देखो आप यहां देखें टोटल प्रोड़क्ट आपके पास पर यह बात कर रहा है वेरिबल फेक्टर की डिस पर शेम लगा रहा है अब टीपी का नेचर देखो कैसा हो रहा है हर बार पहले से समझ में आया तो टीपी भी बढ़तो रहा है आपका आप लेबर लगा रहे हैं ठीट गरा कि यह यह बिया जबार यह बढ़तो रहे हैं अप लेबर लगा रहे हैं एक एक्चर लेबल लगा जबाए थे पे बढ़ा है भार अब नहीं कि जो इंक्रीजर ह According रषिए हुआ बढ़तो रह यह अव्या बढ़तो रहे हैं न एक लेबर बड़ा तो टीपी बड़ा तो टीपी बड़ा तो तो आपका टीपी नहीं बड़ा फिक्स रहा है यह अई हो रहाए कि लिवर मधा ड़ति वर्ट हो रहाएं अब क्योंकि आपकल इ voice में क्या हॉआ लेवर बढना तो टीपी क्या हुआ बड़ने ही जगा घठ गया लिब बना तो टीपी बढ़ा ने गटा थो थाट Kerry में आछहु तो इसलिए ये तीनों स्टेज के लिए डियाग्राम टीपी ऐसा रहता है फर्स टेज यहां तक सेकिंड स्टेज यहां तक थर्ड सेज के बाद वाला इस फर्स्ट सेकिंड एंड थर्ड बात संज में आई या नहीं बताएं अब कुछ बच्चे ना फॉस्ते बात तो एक ही ह यह तिपी एधर फोड़ी होता है इसमें तो आपने सेकिंड घर डाला फर्स टेज कहां गया आपका गल्त हो जाएगा समझे के क्लेरें को कि लिए देखेर हैं फर्स सेंट स्चेज एंग है फ्र्ड चेज ऑर एंपी देख रहे हैं आप जब तक टीपी आपका नेगेटिव हो गया तो टीपी आपका अगिरिज और गए धिया है ठीक है यह वह यह स्टेज बन स्टेज टू स्टेज त्री त्री स्टेज इसमा डिवाइड है क्लेरे बच्चे